प्लंबर वाला जो पाइप उतार रहे हो छट से नीचे के लिए कौन सा तरीका से है यह वाला यह फूर अगले वाला चलो बात करते हैं सबसे पहले यह जो पाइप है क्या पीलर में डाल के ढालाई करना सही होगा या नहीं होगा तो सबसे पहले हम बात करें आप इस तरीका को देखो दिवाल के साइड से ले जाना ये सेफ माना जाता है देखो इसमें क्या है दिवाल के साइड से ले गया गया है तो कोई चीज की नुकसान नहीं है साइड में इस पाइप को आप ढहलाई कर दो या फिर precast material लगा के आप यहाँ पर joint कर सकते हैं ठीक है तो यह तो है काफिर अच्छा तरीका जो आप कर रहे हो अब इसके बाद जो आता है बुरा तरीका उसको देख लो इसका benefit तो यह चीजे है कि वहाँ पर दो तीन पाइप जहां जैसे मन उतार लो 10 इंच का दिवाल होन चल रहे हैं अब दूसरे process पे अब आता है जो लोग पीलर के अंदर ही डाल देते हैं पाइप इसका नुकसान सुन लो यह जो है आपका जगह तो लग रहा है कि बच गिया कम खर्च में हो गिया लेकिन यह देखो जो पीलर है जितना उसको strength मिलना चाहिए आप तो बीच मे hole कर दिये बाहर से तो दिखे है कि हाँ यह काफिर मजबूत है पीलर काफिर जादा लेकिन अंदर से तो यह खोखला हो गिया अब इसका क्या है density कम हो गिया घना तब जो होना चाहिए इसके bond का bond सही से नहीं बन पाया घना तो वो कम हो गिया तो यह क्या है आपको break कर सकता ह है कॉलूम को ठीक है कॉलूम की स्ट्रेंथ को का फिर जादा यह रेडियूस कर देगा इसलिए जो यह प्रोसेस है नहीं करना चाहिए एक अच्छे घर का जो सपना देख रखे हो ओ फिर पता नहीं कब यह कबर में बदल सकता है यहां पे देखो किलियर कबर भी सही से नही प्रोवाइड किया गिया है कॉलूम में उसके बाद उपर से इसमें पाइप डाल दिया गिया है सोचो इस कॉलूम का क्या हालत है इसलिए हां दोस्तों ध्यान देना यह सब चीज़े नहीं करना है पुरा प्रोपर तरीका से अच्छे से काम करना है तो आप लोगो सही प्र नहीं कबर बना रहे हैं बांकी जानकारी के लिए आप हमसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं कॉमेंट बॉक्स में कि और क्या-क्या इसके रिलेटेड जानना है फिर मिलते हैं अगले वीडियो में